मैं एक्टर इसलिए बना, क्योंकि मेरे एक प्रॉब्लम थी मैं एक इंट्रोवर्ट था मैं फैमिली में सबसे छोटा था मुझे इतना लाड़ प्यार मिला कि जब मैं घर से बाहर जाता था तो मुझे पता नहीं था कि लोगों से कैसे बात की जाती है तो उस लाड़ प्यार के वज़ा से मैं एक शर्मीला और एक इंट्रोवर्ट बच्चा बन गया मुझे अब भी बात करनी नहीं आती मुझे स्टेज से डर लगता है As an actor, मैं उन सब fascinating characters के पीछे छुप जाता हूँ जो confident नजर आते हैं मुझे पक्का यकीन है कि जब मैं आपकी उमर का था तब मैं इतना smart नहीं था जितने आप लोग हो आपको पहले से पता है कि गला कार्ट competition क्या होती है आपको hard work, preserveance, vision, focus, self belief जैसी चीज़ों की एहमेत पहले से पता है तो मुझे इसके बारे में बात करने की जुरूत नहीं है मैं आपसे सिर्फ दो चीज़ों के बारे में बात करना चाहता हूँ अपने सपनों का पीछा करना और अपने सपनों को असल में जीना जब मैं अपने career की शुरुआत कर रहा था तो बदकिस्मती से दो वाते मुझे किसी ने नहीं बताएती और वो दो वाते हैं काम्याबी के बारे में एक सबसे बड़ा जूट और एक सबसे बड़ा सच सबसे बड़ा जूट ये है कि money plus recognition is equal to happiness is equal to success मैं एक बहुत middle class family से आता हूँ जब मैं बड़ा हो रहा था तब पैसा हमारी सबसे बड़ी problem थी मुझे पैसों से बहुत फरक पड़ता था और मेरी family की तीन generations ने कभी ये महसूस नहीं किया कि fame आखिर क्या होता है तो basically पैसा और recognition दोनों missing थे जो मुझे चाहिए थे मेरी शुरुआत एक failure के तोर पर हुई मेरी family ने मुझे से कहा कि मुझे engineer बनना होगा medical failure मेरी sisters के लिए book थी तो एक बार अगर मैं engineer बन गया तो मैं civil services के exam दे सकता था और फिर उसके बाद शायद खुशियों के सारे दर्वाजे खुल जाते और मैं हमेशा के लिए कामियाब और हमेशा के लिए खुश रह सकता था तो जब मैं बड़ा हो रहा था तब easy मेरी conditioning होई थी तो मैं पढ़ाई में बहुत अच्छा बन गया 10th के exams में मैं काफी अच्छे marks लाया और फिर मैं 12th के लिए देली चला गया वहाँ मैंने एक अच्छे स्कूल में admission ले लिया और विद्या मंदीर फिडिजी समेथ कई कोचिंग इंस्टिटूट्स में भी admission ले लिया उस समय मैं मेरे जैसे ही तीन experience के साथ room share करता था इसका मतलब वहाँ अपने school assignments finish करने के बाद engineering entrance exams की पढ़ाई करने के बाद मुझे अपने कपड़े दोना पड़ते थे खुद के लिए खाना बनाना पड़ता था लेकिन मैं complain नहीं करता था क्योंकि मैं अपनी life में पहली बार कामयाब इंसान बनने के बहुत करीब था तो finally मैं कई engineering colleges के लिए select हो गया और मैंने decide कि मैं Delhi College of Engineering में admission लूँगा मेरी family में जश्न बन रहा था finally अब मैं रुक कर सांस ले सकता था मैं खुछ से कह रहा था कि तुम्हें पता है तुमने कर दिखाया तुम्हें तो खुश होना चाहिए लेकिन इससे काम नहीं बन रहा था कुछ ना कुछ missing था एक खाली पन को मैं महसूस कर सकता था तो मैंने सोचा कि मुझे शायद और बड़ी कामयावी की जरूरत है जब मैं 18-19 साल का था तो किसी वज़ा से मुझे future में present से ज्यादा खुशी और ज्यादा कामयावी दिखाई दिती थी तो मैंने civil services के exams के तैयारी करना शुरू कर दी मैं मान रहा था कि मैं इसे pass कर ही लूँगा लेकिन मैं बोर हो गया और यूपेस से exams बहुत दूर थे इस दोरान मुझे theater करने का खयाल आया और मैंने सोचा कि मुझे अपनी shyness खतम करने के लिए dance सिखना चाहिए और एक reason ये था कि मेरे engineering course में कोई लड़की नहीं थी मुझे एक धोके जैसा feel हुआ आप entrance exams crack करते हो और आपको पता चलता है कि वहाँ कोई लड़की ही नहीं है तो किसी ने मुझे बताया कि dance school में बहुत good looking लड़की आए तो मैंने सोचा कि चलो वहाँ जाते है तो जब मैंने performing arts शुरू किया तो एक चीज के लिए मैं sure था वह ये कि ये मुझे बहुत पसंद आ रहा था और तीन साल बाद मैं campus में बेट कर ये सोच रहा था कि ठीक है मुझे performing arts बहुत पसंद है और कुल मिलाकर मुझे पैसा और फेहमी तो चाहिए तो क्यों ना मैं एक film star बन जाऊ मैं बहुत serious था third year में मैंने engineering छोड़ दी मैं degree से engineering degree से बस दो semesters दूर था मैं मुंबई आ गया और पूरी तरह से theater में घुज गया और actor बनने के लिए जो skills की ज़रूरत थी वो सीखना मैंने शुरू कर दी और उस time मैं एक single room kitchen में छे दूसरा लड़कों के साथ रहता था लेकिन इस time मैं तयार था इस time मैं एक फरक था वो ये कि मैं बहुत जोश में था मेरा self respect दाव पर लगा हुआ था इसलिए मुझे हर किसी को एक बात साबित करनी थी मुझे अपने परिवार को एक बात साबित करनी थी और सबसे जरूरी मुझे खुद को एक बात साबित करनी थी और ये वो time था जब मैं एक background dancer था और मैं हर उस star के पीछे dance कर रहा था तो इसे ही चलता रहा। और दो साल बाद, मुझे मेरा पहला बड़ा ब्रेक मिला। मैं एक प्राइम टाइम टीवी चो के लिए सिलेक्ट कर लिया गया था। यह सीरियस लिए एक बड़ा ब्रेक था। क्योंकि मैंने पैसा कमाना शुरू कर दिया था। और लोगों ने मुझे पहचानना शुरू कर दिया था। इमानदारी से बताऊं तो मैं जान बूज कर मौज गूमने जाता था। ताकि लोग मुझे देखें, स्माइल करें, मेरा आटोग्राफ लें। और मैं खुद को पहली बार टीवी पर देख रहा था। आपको कोई आइडिया नी है कि जब मेरे जैसा इनसान खुद को टीवी पर देखता है तो कैसा लगता है। मैं रोज खुद को टीवी पर देख रहा था। ये बहुत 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 बढ़ा नशा था। मैंने ये भी देखा कि मेरे जो दोस्त इस सफर में मेरे साथ नहीं थे, अचानक से उभर कर आने लगे, वो शोब बहुत पॉपिलर हो गया, मैं बहुत पैसा बना रहा था, और एक समय ऐसा भी आया, जब मुझे पैसों से फरक पड़ना बंद हो गया, और मैं और ज्यादा प स्क्रीम कार खरीदी, और मैं आपको ये भी बता दू कि अब जितना मुझे फीमेल आटेंशन मिल रहा था, उतना मेरे इंजिनिरिंग कॉलेज के दोस्त बस सपने में ही सोच सकते थे, मैं बहुत अच्छा टाइम बिता रहा था, और तब ही कुछ अजीब सी चीज मेरे आदत हो जाती है, और मैं फिर से धोका खाया हुआ महसूस करने लगता हूँ, जो सबना में जी रहा था, मैंने इसके लिए 10-15 साल इंतिजार किया था, मुझे खुशी का और काम्यावी का वादा किया गया था, लेकिन ये चीज़े मेरे पास सिफ कुछ ही दिन रही, मैं ख दूसरी बात, सबसे बड़ा सच, मुझे पता चला कि जो चीज़े हमें बड़ी दिखती हैं, वो जब हमें मिल जाती हैं, तो बदा चलता है कि वो बड़ी नहीं है, अपने पास्ट में देखकर मुझे रियलाइज हुआ कि छोटी छोटी चीज़े ही बहुत बड़ी चीज मुझे अपने future को लेकर जुनून सवार था, मैं past की पूरी responsibility तो ले रहा था, लेकिन मैं past और future के बीच में जूल रहा था, और present में नहीं जी रहा था, मुझे पता चला कि जब मैं stage पर या camera के सामने perform करता हूं, तो बहुत excited रहता हूं, मैं उसमें इतना खो जाता हूं कि म मैं बस उस लम्हें को जीता था, और जब मैं perform कर रहा होता था, तब सही माइनों में मैं जिन्दा होता था, और पहली बार मुझे पर विश्वास करिए कि पहली बार मैंने ये समझा कि success का असल मतलब क्या होता है, ये पैसा और fame नहीं था, ये present था और excitement था, जब मैं स्कू और चार बज़ते ही मैं बाहर जाकर खेलता था, और वो देड़ घंटा मुझे पांच मिनिट्स के जैसा लगता था, मैं इसे तब नहीं समझ पाया, लेकिन अब बहुत honestly और बहुत confidently मैं आपसे ये कह सकता हूँ, कि मैं वो चार बज़े से साड़े पांच बज़े वाला time right now, पिछले पांच सालों से जी रहा हूँ, cause और effect अलग अलग चीज़े नहीं है, excitement cause है, excitement effect है, तो पांच साल बाद मैं यहां हूँ, और मेरे पास बहुत सारा पैसा और fame है, लेकिन अब मेरी life में पैसा और fame की कोई उकात नहीं है, मेरे नहीं है, व्याइब रखे हैं मेरे पांच सालों से जी रहा है, राद मत आच सालों से भांच सालों से आए की कोई ङोज़े तो खांच.